तो आज हम बात करने वाले हैं metaverse के बारे में और daler mehndi के बारे में। जी हाँ, metaverse एक ऐसी दुनिया, एक ऐसी वर्चुअल दुनिया जो जिसका जो क्रेज है वो हर किसी में बढ़ता जा रहा है। और इस क्रेज का जो हमको है एक एक झलक हमको रिपब्लिक डे परेड के अंदर भी देखने को मिली कल। और कल रिपब्लिक डे परेड के अंदर जो है metaverse की एक थीम भी हमको देखने को मिली थी। अब जो है metaverse को लेके कल 26 जनवरी को जो है daler mehndi ने एक कॉन्सर्ट metaverse के अंदर परफॉर्म किया। अपना खुद का जो कॉन्सर्ट है, मतलब metaverse की दुनिया में daler mehndi ने जो है परफॉर्म किया। और इनकी जो अपडेट है, इन्होंने अपडेट पहले ही दे दिया था, 17 जनवरी को ये अपडेट दे दिया था कि 26 जनवरी रिपब्लिक डे के जो है मौके पर वो है कॉन्सर्ट के ऊपर परफॉर्म करने वाले हैं। अपना जो कॉन्सर्ट है metaverse के अंदर परफॉर्म करने वाले हैं। और metaverse के अंदर इंडिया की तरफ से daler mehndi ने यहाँ पे कल परफॉर्म किया। और कहीं ना कहीं metaverse का जो क्रेज है, जो metaverse को लेके चीज़ें हैं वो बढ़ती जा रही हैं। और जैसे जैसे metaverse का ये क्रेज, क्योंकि फ्यूचर है, ठीक है, सारी चीज़ें जो है metaverse काफ़ी चीज़ें बदल देगा फ्यूचर के अंदर। और इसीलिए हम टाइम टू टाइम जो है metaverse के बारे में बात करते रहते हैं और आपको भी बताते रहते हैं कि metaverse कितना ज़रूरी है, क्योंकि हमने पिक्चर देखी है क्रिप्टो करेंसी के अंदर भी बहुत सारे metaverse प्रोजेक्ट हैं क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में, इसीलिए हम आपको जो है अपडेट दे रहे हैं। और काफ़ी अच्छी बात है जो है कॉन्सर्ट जो है पहले भी हो रहे थे metaverse के अंदर, शादी तक हुई है जो हमने आपको अपडेट दिया था, तो शादी भी हो चुकी है, कॉन्सर्ट भी हो रहे हैं, म्यूजिक कॉन्सर्ट भी हो रहे हैं। आने वाले टाइम में हर कोई metaverse से जो है कनेक्ट हो जाएगा, आने वाला टाइम ही ऐसा है। तो यही कुछ चीजें थी metaverse को लेके। I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। और आगे metaverse को लेके, metaverse प्रोजेक्ट को लेके जो भी अपडेट रहेगा आपके साथ शेयर करते रहेंगे। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।